तो आज हम बात कर रहे हैं infibeam एवेन्यू की। तो गाइस आप देखोगे पिछले कुछ महीनों से शेयर जो है वो अपट्रेंड में चलता हुआ नजर आ रहा है, अपना हायर हाई बनाता दिख रहा है एंड हायर लो भी बनाता हुआ नजर आ रहा है। तो आप देखोगे कि शेयर अब हमें सत्रह रुपए के पास देखने को मिल रहा है। तो अब यहाँ से शेयर की मूवमेंट को डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ ही कंपनी में क्या हो रहा है वो देखेंगे और कैसा इसका क्यू थ्री रिजल्ट आ सकता है उसकी बात करेंगे। क्यू थ्री अगर इसका अच्छा आता है तो जाहिर सी बात है शेयर हमें अपसाइड जाता हुआ नजर आएगा। तो कैसा क्यू थ्री आ सकता है उस पर भी बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट स्टार्टिंग करते हैं लॉन्ग टर्म से। लॉन्ग टर्म पे आप स्टॉक की जो हालत है वो यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो स्टॉक है दस रुपए के पास लिस्ट हुआ था, दस रुपए से चलकर साठ रुपए तक गया, लेकिन साठ रुपए के बाद एक बार इसमें इतनी भयानक गिरावट यहाँ देखने को मिली कि एक ही महीने में ये स्टॉक साठ रुपए से गिरकर सोलह रुपए पर आ गया और सोलह भी नहीं चौदह रुपए के पास आ गया। एंड उसके बाद फिर और गिरता हुआ नजर आया, गिरावट कंटिन्यू रही और गिरते गिरते ये उस लेवल से भी नीचे आ गया जहाँ पर ये लिस्ट हुआ था। यह आठ रुपए के पास हमें देखने को मिला, आठ रुपए के पास, आठ रुपए सात रुपए के पास आकर रुका। फिर इसने लिया वहाँ पर सपोर्ट एंड उसके बाद फिर से अपसाइड चलना स्टार्ट किया और आप देखोगे उसके बाद फिर इसमें गिरावट आई, लेकिन अब फिर से ये सपोर्ट लेकर चलता हुआ नजर आ रहा है। तो ये तो हो गई इसके लॉन्ग टर्म पे परफॉर्मेंस। तो लॉन्ग टर्म के लिए तो शेयर हमें उतना कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा है, अच्छा देखने को नहीं मिल रहा है। अब बात कर लेते हैं शॉर्ट टर्म के लिए ये स्टॉक कैसा है, शॉर्ट टर्म ट्रेड या फिर स्विंग के लिए। तो चलिए देख लेते हैं। तो आप यहाँ पे देखोगे कि शेयर में गिरावट आने के बाद ये सपोर्ट लेकर अपसाइड जाता हुआ नजर आ रहा है और अब ये एक पैटर्न में चलता हुआ दिख रहा है। सपोर्ट लेकर अपसाइड जाता है, डाउन आता है, हायर लो बनाता है एंड फिर हमें अपसाइड जाता हुआ नजर आता है, फिर गिरावट दिखती है, फिर हायर लो बनता है और इस तरीके से करते करते ये हमें अप ट्रेंड में चलता हुआ नजर आ रहा है। धीरे धीरे अप ट्रेंड की तरफ चलता हुआ दिख रहा है, अपसाइड जाता हुआ दिख रहा है। तो अब जो ये स्टॉक है ये हमें सिक्सटी, सॉरी सेवनटीन रुपए के पास देखने को मिल रहा है, सत्रह रुपये अस्सी पैसे के पास। आर एस आई लेवल अगर इसका देखें तो सिक्सटी वन हो चुका है और इसका इसके एक घंटे के चार्ट पर अगर आप इसकी परफॉर्मेंस को देखें तो शॉर्ट टर्म का आपको पूरा यहाँ पर समझ में आ जाएगा कि ये जो लेवल है यहाँ पर इसका स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बनता हुआ नजर आ रहा है, जिसे ये क्रॉस करने की कोशिश में लगा हुआ है पिछले कुछ दिनों से। आप देखोगे ये जो लेवल है, ये जो लेवल है इसका वो काफ़ी पुराना रेजिस्टेंस लेवल है, काफ़ी टाइम से बना हुआ है और काफ़ी टाइम से शेयर इसे क्रॉस करने की कोशिश में लगा है।
आप देखोगे कभी
कभी-कभी तो स्टॉक इसे क्रॉस करके काफ़ी ऊपर तक भी नजर आता आया है, जाता हुआ, लेकिन फिर से ये उस फिर से इसमें गिरावट देखने को मिलती है और फिर से अपने रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके ये डाउन साइड आता हुआ नजर आ जाता है। और अब यहाँ पर इसमें कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है, तो हो सकता है कुछ टाइम का कंसोलिडेशन दिखाकर ये इस लेवल को और स्ट्रॉन्ग कर ले और उसके बाद अपसाइड जाता हुआ नजर आए। अब बात कर लेते हैं कंपनी का क्यू थ्री कैसा देखने को मिलेगा। अगर कंपनी का क्यू थ्री हमें पॉजिटिव देखने को मिला तो ये कंसोलिडेशन हमें टूटता हुआ जरूर दिख जाएगा, लेकिन क्यू थ्री अच्छा आएगा या बुरा ये कैसे जाने, तो चलिए देख लेते हैं।
तो यहाँ देखेंगे कंपनी का मार्केट कैप, जिसमें कंपनी की कुछ डिटेल्स को देखेंगे। मार्केट कैप जो है इसका वो सिर्फ साढ़े चार सौ करोड़ की, साढ़े चार हज़ार करोड़ की कंपनी है। पी की बात करें, इंडस्ट्री पी से ज़्यादा में मिल रहा है। फिर R O C R O E जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिल रहे हैं। बुक वैल्यू सिर्फ ग्यारह रुपये है, फेस वैल्यू एक रुपये है। कंपनी थोड़ा बहुत डिविडेंड भी देती है और ये पूरी तरीके से डेट फ्री है। कंपनी के ऊपर एक भी कर्जा नहीं है, ये एक अच्छी बात है। वहीं इसकी कुछ और पॉइंट्स को अगर देखें, इसका क्वार्टरली रिजल्ट को हम देखते हैं। इसके क्वार्टरली रिजल्ट पर आप देखोगे कि इसका जो लास्ट क्वार्टर का रिजल्ट आया था उसमें जो इसकी सेल है वो यहाँ पर हमें अच्छे खासी थोड़ी इंक्रीज होती हुई नजर आई है, बढ़ती हुई दिखी है। लेकिन साथ साथ खर्चे भी कंपनी में काफ़ी बढ़ते हुए दिख रहे हैं, जिस वजह से इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो यहाँ पर हमें घटता हुआ नजर आया। आप देखोगे कंपनी जो है वो प्रॉफिट तो बना रही है लेकिन कुछ खास प्रॉफिट नहीं बना रही है। कंपनी में खर्चे जो हैं वो उसकी सेल में जो खर्चे हैं वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, जिस वजह से सेल अगर हो भी रही है तो खर्चे इतने हो रहे हैं कि कंपनी प्रॉफिट उतना अच्छा खासा जनरेट नहीं कर पा रही है, जिस वजह से इसमें हमें इसकी परफॉर्मेंस जो है ऐसी देखने को मिल रही है शॉर्ट टर्म पे।
कंपनी से।
प्रॉफिट एंड लॉस में इसकी सेल को अगर देखें तो आप देखोगे कि ईयरली वाइज इसकी जो सेल है यहाँ बढ़ती हुई दिख रही है, लेकिन खर्चे भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए दिख रहे हैं, जिस वजह से प्रॉफिट जो तो ये बना रही है लेकिन उतना डिस्टेंस नहीं है प्रॉफिट में, उतना अच्छा नहीं बना रही है कि आपको जो क्यू थ्री जो है इसका हमें एवरेज देखने को मिल सकता है या फिर फिफ्टी फिफ्टी देखने को मिल सकता है, सिमिलर नंबर्स देखने को मिल सकते हैं। सिमिलर नंबर देखने के ज़्यादा चांसेस हैं और अच्छा क्यू थ्री भी देखने को मिल सकता है क्योंकि कंपनी जो है प्रॉफिट तो बना रही है और इंक्रीज भी होता हुआ नजर आ रहा है, बस ये है कि डिस्टेंस थोड़ा कम है उसका।
तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this video.